दूर तक पहले रेगिस्तान के सीने पर उठता रेट का बवंडर नीचे घरघराते टैंकों का आगे पढ़ता रेला और उपर चक कर लगाते हेलिकॉस्टर फॉज हमेशा वीर महावीर और शूर्वीर रहा है जमीन पर करीब पचास हजार जवानों का जमावण लेकिन कफ़ा आस्मा पर भी परकराद शूर्वीर एक मौका है जो हमारी ट्रेनिंग है उसको यहाँ पर आकर टेस्ट करने का परिशन करने का कि क्या हमने जो ट्रेनिंग की है वो सही है और क्या हम सही कारवाई करने अंतराश्टिय सीमा से सिर्फ सत्तर किलोमीटर दूर ये जग है पहली नजर में किसी मोर्चे से कम नहीं लेकिन सेना के लहजे में तैयारी भी जंग से कम नहीं होती है खासकर जब दुश्मन पर पहला वार करने वाली स्ट्राइक कोर की मौजूद की इस बात की तस्दीग कर रही हो ये कवायद सिर्फ दिखाने की नहीं बल्कि खुद आखने की है शूरवीर क्योंकि हम लोग सभी शूरवीर है तपती गर्मी रेट के मैदान में हमारे हजारों जवान पसीना बहा रहे हैं आखिर क्यों क्या आप जानना चाहेंगे तो चलिए आपको मिलवाते हैं सूरवीर से ये तस्वीरें पेश करती है नजारा भारतिये सेना की तैयारियों का एक अंदाजा इस बात का कि अगर जंग छिड़ी तो मोर्चे पर सेना किस तरह है और किस हद तक कहर बरपा सकती है तैयारी भी आधी अधूरी नहीं बलकि पूरी है जमीन पर टी-90 जैसे टैंक तो आसमान में दुश्मन को तहला देने वाले इस सुखोई इतना ही नहीं अपनी सरहद में घुसपैट की हर हिमातत को रोकने के लिए आर्मी एर डिपेंस गन थी तयार जो एक किलोमीटर से लेकर पच्चीस किलोमीटर तक अचूक निशाना साथ सकते हैं एक ऑगर यह संब क है तभी फईनल हो सकता है अगर यह संलनी तो यही हुसकथ om मुव कमिलेंगा तो दुश्मन को चैने चाबबादेंगे यह हमारा ि राजस्तान के सरहदी और ठार के रेकिस्तानी वाकि सुरण डवने में सिना की ये प्रेक्पिश परवरी के आखिरी हफ्ते से मैई की पहले हफ्ते तक जारी है शुरुवात में तादाद कम थी लेकिन धीरे धीरे जवानों का जमावणा बढ़ने लगा और हर तरह के हथियार यहां पहुशनों लगे अंत में तो यही लगा मानों यहां कोई सच्मूच की जंग तो पर अजय कोई सबस्क्राइब पर अजय कोई सबस्क्राइब तो